स्वाट टीम व खुर्जा देहात पुलिस ने 9.5 कुंटल गांजा में 10 टायरा ट्रक सहित एक शातिर मादक पदार्थ तस्कर गिरफ्तार किया, जिसकी अंतर्राष्ट्रीय अनुमानित कीमत लगभग एक करोड़ बताई जा रही है। रात्रि के समय स्वाट टीम एवं थाना खुर्जा देहात पुलिस क्षेत्र में वांछित अपराधियों की धरपकड़ व संदिग्ध वाहनों की चेकिंग में मामूर थे। तभी मुखबिर द्वारा सूचना प्राप्त हुई। अलीगढ़ की ओर से एक 10 टायर ट्रक मक्का के कट्टों के नीचे भारी मात्रा में अवैध गांजा छिपाकर तस्करी के लिए लेकर जा रहा है। सूचना को गंभीरता से लेते हुए दोनों पुलिस टीम संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए मामल पुल के पास सतर्कता से चेकिंग करने लगे। थोड़ी देर बाद उन्हें उक्त ट्रक आता दिखाई दिया। पुलिस टीम द्वारा टॉर्च की रोशनी दिखाकर रुकने का इशारा किया। पुलिस को देख चालक ट्रक को कुछ दूरी पर रोककर ट्रक से कूदकर अंधेरे का लाभ उठाकर जंगलों और खेतों की ओर भाग गया तथा ट्रक में सवार दूसरा अभियुक्त भी भागने का प्रयास करने लगा। पुलिस टीमों द्वारा घेराबंदी कर एक अभियुक्त को रात्रि करीब दो बजे गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त की तथा फरार अभियुक्त की तलाश जारी है। ट्रक चेक करने पर ट्रक में लदे मक्का के कट्टों के बीच में 30 कट्टों में भरा करीब 9.5 कुंटल अवैध गांजा बरामद हुआ।
देखिए, बीती रात एक चेकिंग के दौरान एक ट्रक से लगभग साढ़े नौ कुंटल गांजा, जिसकी अंतर्राष्ट्रीय कीमत लगभग एक करोड़ रुपए के आसपास बताई जा रही है, एक ट्रक जिसमें मक्का लदा हुआ था और उड़ीसा से आ रहा था, हमारे पास स्पेसिफिक इंटेलिजेंस थी, उसी के आधार पर चेकिंग के दौरान इसे गिरफ्तार किया गया है, गांजे की बरामदगी की गई है।
गिरफ्तार अभियुक्त सुनील ने बताया कि वह अंतर्राज्यीय मादक पदार्थ तस्कर है। उनके द्वारा उक्त ट्रक मध्य प्रदेश से खरीदा गया है। सुनील अपने फरार साथी के साथ गांजा को उड़ीसा से तस्करी कर ट्रक में लदे मक्का के बोरों के नीचे छुपा कर लेकर जा रहा था, जो लुधियाना एवं नोएडा राज्य में सप्लाई किया जाना था। सुनील ने आगे बताते हुए कहा कि वह अपने साथियों के साथ मिलकर गांजा की उड़ीसा राज्य से तस्करी करते हैं तथा दिल्ली, नोएडा, पंजाब, उत्तर प्रदेश व अन्य राज्यों में बेच देते हैं। बुलंदशहर से जावेद खान के साथ मोहित भूटानी की रिपोर्ट।